हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, हम textbook के क्वेश्चन आंसर्स को क्लियर कर रहे हैं The Last Lesson, जो कि Class 12 फ्लेमिंगो बुक का चैप्टर नंबर 1 है। तो यहाँ पर वर्किंग विद वर्ड से हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है write a paragraph of about 100 words arguing for और against having to study 3 languages at school. कि आप एक पैराग्राफ लिखिए जो कि 100 वर्ड्स में होना चाहिए और वो किसके ऊपर लिखना है आपको कि जो स्कूलों के अंदर 3 लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती हैं, तो या तो आपके इसके अगेंस्ट इस पैराग्राफ को लिखना है या इसके पक्ष में आपको इस पैराग्राफ को लिखना है। तो हम यहाँ पर इसके पक्ष में इस पैराग्राफ को लिखने जाएंगे। तो आंसर है in most of the states in India students have to study 3 languages at school. कि इंडिया के ज़्यादातर स्टेट्स में स्टूडेंट्स को यहाँ पर 3 लैंग्वेजेस स्कूल के अंदर पढ़ाई जाती हैं। A regional language they have to learn of the state they belong to, for example Gujarati, Rajasthani etcetera. कि सबसे पहले तो बच्चों को रीजनल लैंग्वेजेस सिखाई जाती है उस स्टेट की जिस स्टेट को वो लोग बिलोंग करते हैं, जैसे कि गुजराती या राजस्थानी। अब राजस्थान या गुजरात में या इंडिया के किसी भी स्टेट के जो स्कूल्स होंगे तो सबसे पहले वो अपने स्टूडेंट्स को उस स्टेट से रिलेटेड लैंग्वेज को सिखाएंगे जिसको कि रीजनल लैंग्वेज कहा जाता है। The second in Hindi the national language. और दूसरी लैंग्वेज जो उनको वहाँ पर सिखाई जाएगी वो सिखाई जाएगी हिंदी, जो कि हमारी राष्ट्रीय भाषा है। And the third in English. और थर्ड लैंग्वेज उनको स्टूडेंट्स कौन सी सिखाई जाएगी, जो कि इंग्लिश सिखाई जाएगी। और यह एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है जो कि हर स्टूडेंट के लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यही वो लैंग्वेज है जिससे आप पूरे वर्ल्ड में किसी भी कंट्री में जाकर एक दूसरे से कनेक्ट हो सकते हैं। तो इसलिए इंग्लिश लैंग्वेज भी सीखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। All these 3 languages are very important for the development of any student. और ये जो तीनों की तीनों लैंग्वेजेस जो स्टूडेंट सीखते हैं तो ये उनके विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि अपनी राष्ट्रीय भाषा को भी सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो कि हिंदी है। इंटरनेशनल लैंग्वेज इंग्लिश भी सीखना ज़रूरी है क्योंकि ये एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। और उसके साथ साथ जो उनकी रीजनल लैंग्वेज है जिस स्टेट में वो पैदा हुए हैं तो वहाँ की लैंग्वेज भी उनको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि यही उनके कल्चर को आगे लेकर जाती है।
Knowing the culture in which the child is born is the first priority. और सबसे पहली प्रायोरिटी किसी बच्चे के लिए क्या होती है कि जिस संस्कृति में, जिस कल्चर में वो पैदा हुआ है, तो सबसे पहले उसे उसी कल्चर को जानना चाहिए। कि यानी जैसे राजस्थान में कोई बच्चा पैदा हुआ है तो सबसे पहले उसे राजस्थान के कल्चर को, अपने ट्रेडिशन को समझना होगा और अपनी भाषा को समझना होगा कि वो और उसके पेरेंट्स या उसके आसपास के लोग क्या लैंग्वेजेस को बोलते हैं। The three language formulas help in national integration. और ये जो तीन लैंग्वेजेस का जो फार्मूला है, जो सूत्र है, ये क्या करता है, ये राष्ट्रीय इंटीग्रेशन में मदद करता है, राष्ट्रीय एकता को जोड़ने में ये मदद करता है। The young students know about the social customs, culture and traditions of the various part of the country with the help of these languages. और कोई भी जो यंग स्टूडेंट होता है वो इन लैंग्वेजेस की मदद से क्या करता है कि सोशल कस्टम को जानता है, अपने कल्चर को जानता है और अपने ट्रेडिशनल रीति रिवाजों को वो लोग जानते हैं जो कि इंडिया के वेरियस पार्ट में फैला हुआ है। क्योंकि इंडिया जो है वो अनेकता में एकता वाला देश है। यहाँ पर हर राज्य में कस्टम बदल जाता है, रीति रिवाज बदल जाते हैं, त्यौहार बदल जाते हैं। तो यही वो लैंग्वेज होती है स्टूडेंट्स जो कि उस स्टेट के कल्चर के साथ उसको जोड़ती है। It also focuses on the principle of unity in diversity. और ये अनेकता में एकता के प्रिंसिपल के सिद्धांत पर भी फोकस है। यानी कि जो लैंग्वेजेस सिखाई जाती हैं स्टूडेंट्स को, तीनों ही लैंग्वेज उसके लिए, उसके विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है ये आंसर आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.